इस video में मैं आपको बताऊंगा फ्रेंड्स कि आप अपने YouTube application को कैसे हाइड कर सकते हैं या फिर आप चाहते हैं अपने YouTube application को छिपाना तो उसे कैसे छिपा सकते हैं, वही इस video में मैं आपको बताने वाला हूं। सो इस video को आप थोड़ा ध्यान से देखते रहिए। सो नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे YouTube channel पर बहुत बहुत स्वागत है। सो यानी कि बेसिकली अपने मोबाइल पर हैं और यहाँ पर देखिए सबसे पहले हम अपने YouTube application को ओपन कर लेते हैं। और जैसे देखिए अपने YouTube application को हम ओपन करेंगे, सो देखिए हमारा यहाँ पर YouTube application open हो जाएगा। यहाँ पर कोई भी लॉक या पासवर्ड या भी कोई भी फिंगरप्रिंट पासवर्ड कुछ भी नहीं लगा हुआ है, जिससे कि यहाँ पर और मेरा एप्लीकेशन जो है ओपन है। सो इसे यहाँ पर हाइड करना है या पासवर्ड लगाना है, इसके लिए देखिए क्या करेंगे, बहुत छोटा सा प्रोसेस है। इसके लिए देखिए सबसे पहले आप अपने मोबाइल पर आइए और अपने मोबाइल में सेटिंग को ओपन कर लीजिएगा। जैसे इसे ओपन करेंगे, ऊपर देखिए एक सर्च बार का आइकन है, यहाँ पर आप ऐप लॉक लिखकर सर्च कर सकते हैं, वरना इस तरीके से नीचे स्क्रॉल करते हुए चले आएंगे तो यहीं पर देखिए एक ऑप्शन देखने को मिलेगा प्राइवेसी। सिंपली आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। इसके बाद थोड़ा नीचे स्क्रॉल करते हुए आएंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको ऐप लॉक का ऑप्शन मिलेगा, आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। और इसके बाद देखिए यहाँ पर लिखा है सेट पासवर्ड, तो यहाँ पर आप क्लिक करेंगे और आप जो भी अपना पासवर्ड रखना चाहते हैं वो अपना पासवर्ड यहाँ पर आप टाइप करेंगे। इसके बाद उसी पासवर्ड को आप दोबारा फिर से टाइप कर देना है और यहाँ पर देखिए आपको कोई भी नेम एक यहाँ पर कुछ भी डाल देना है, जिसके बाद यहाँ पर आपको डन पर क्लिक कर देना है। देखिए आपके सामने यहाँ पर देखिए कुछ एप्लीकेशन ऑटोमेटिक सेलेक्ट होकर आ जाएंगे, तो उन सभी को सबसे पहले यहाँ पर आपको अनटिक कर देना है, जो भी यहाँ पर टिक होंगे चलिए उन्हें अनटिक कर देते हैं। इसके बाद देखिए नीचे लॉक का ऑप्शन होगा, सिंपली लॉक पर आप क्लिक करेंगे। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है फिंगरप्रिंट लॉक रिकमेंडेड्स, मतलब आप अपना इसके साथ साथ फिंगरप्रिंट का लॉक भी यूज़ करना चाहते हैं या अपना फेस लॉक भी यूज़ करना चाहते हैं, हम यूज़ करना चाहते हैं, हम यूज़ पर क्लिक करेंगे। अभी नीचे देखिए स्क्रॉल करते हुए आएंगे तो यहाँ पर देखिए अपने यूट्यूब एप्लीकेशन को हम ओपन कर लेते हैं और देखिए हमारा यूट्यूब एप्लीकेशन ओपन हो गया है। यहाँ पर देखिए ऐप लॉक पर क्लिक करेंगे तो हमारे जो यूट्यूब एप्लीकेशन के ऊपर है वहाँ पर लॉक लग जाएगा। जो मैंने अभी पासवर्ड बनाया है या अपना फिंगरप्रिंट या फिर फेस लॉक जो भी मैंने अपने मोबाइल में लगाया हुआ है वो वहाँ पर लग जाएगा। अगर उस एप्लीकेशन को हम हाइड करना चाहते हैं तो हाइड करने के लिए देखिए यहाँ पर लिखा है हाइड फ्रॉम होम स्क्रीन, हम यहाँ पर क्लिक करेंगे। इसे आप अपने होम स्क्रीन से हाइड करना चाहते हैं तो यहाँ पर लिखा है सेट एक्सेस कोड, हम यहाँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको कोड बना लेना है। यहाँ पर पहले हैश डायल करेंगे, फिर आप जो भी अपना पासवर्ड रखना चाहते हैं चार अंक का अपना पासवर्ड रखेंगे, लास्ट में हैश रखेंगे। इसके बाद यहाँ पर देखिए डन पर हम क्लिक करते हैं और अभी देख सकते हैं your access code, हमारा ये एक्सेस करने का कोड होगा। हम जब ये हैश वन टू थ्री फोर हमने बनाया हुआ है तो ये हम जब डालेंगे तभी हम एप्लीकेशन को एक्सेस एक्सेस कर पाएंगे। चलिए हम डन पर क्लिक करते हैं और यहाँ से हम बैक आ जाते हैं। तो अभी यहाँ पर बैक आने के बाद देख सकते हैं जो हमारा यूट्यूब एप्लीकेशन है यहाँ से देखिए हाइड हो चुका है। अगर हम इसे आप दोबारा देखना चाहते हैं या चलाना चाहते हैं तो इसलिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले अपने डायलर पे आएंगे और डायलर को हम ओपन करेंगे। डायलर को ओपन करने के बाद हमें यहाँ पर हैश जो मैंने अपना पासवर्ड बनाया है, जो आपने बनाया होगा वो आपको डालना होगा। तो हम जैसे क्लिक करेंगे देखिए हमारा यूट्यूब एप्लीकेशन यहाँ पर आ जाएगा। हम इसे ओपन करके यहीं से देख सकते हैं, प्ले कर सकते हैं। और इसे हम बीच से अगर यहाँ पर कट कर देंगे तो कोई भी हमारा इस एप्लीकेशन को देख भी नहीं पाएगा हमारे मोबाइल के अंदर और कोई चला नहीं पाएगा सिर्फ हमारे सिवा। सो इस तरीके से आप बहुत ही आसान तरीके से वहीं से आप हाइड भी कर सकते हैं और वहीं से आप अनहाइड भी कर सकते हैं। सो I hope आपको छोटा सा video था, video पसंद आया होगा तो video को लाइक कीजिए। video कैसा लगा आप हमारे comment सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। आपका यहाँ तक video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।